कप सूजी लेना है और इसे अच्छे से रोस्ट करना है। थोड़ा सा रोस्ट होने के बाद हम इसमें थोड़ा घी डालना है। अब हम गैस पर एक पैन रखेंगे, इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप पानी। पानी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक कप चीनी, डालेंगे डेढ़ कप दूध। डेढ़ कप दूध, एक कप सूजी के लिए तीन कप पानी चाहिए। तो मैंने यहाँ दोनों चीज़ों को आधा आधा लिया है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा ऑरेंज food colour. गैस पर और एक पैन रखेंगे, उसमें हम काजू और बादाम को शालो फ्राई करेंगे। गैस ऑफ करेंगे। ये देखिए, पानी और दूध दोनों में अच्छा उबाल आ चुका है। अब हम बारीक सूजी को इसमें डालेंगे। साथ ही इसमें ड्राई फ्रूट्स भी डालेंगे और अच्छे से हिलाना है। ऊपर से घी डालने से सूजी के हलवा का स्वाद और भी टेस्टी लगता है। देखिए गर्मा गर्म सूजी का हलवा तैयार है। ये देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट। अब मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो।